Retro Studies में आप सभी का स्वागत है आज हम Class 9 का विहाई बुक से The Sound of Music का फुल समरी देखेंगे यह जो चैप्टर है दो हिस्व में भी भाजी थे Part 1 और Part 2 और यह Part 1 और Part 2 वो दो थे बहुत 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 महान Musician के उपर अधारित हैं पहली जो Musician है वो Evelyn Glennine है और दूसरा बिसमिल्ला खान जो पहला है Part वो Evelyn के Life पे प्रगास डालता है कि किस तरीके से वो स्ट्रगल करके एक Successful Musician बनी बच्चो आप सभी इसमें यह चीज जानेंगे कि Evelyn जो थी वो Multi-talented Musician थी उनके पास इतना टैलेंट था कि वो 100 से अधिक इंस्रूमेंट बजा सकते थी और वो भी बहुत परफेक्ट ली और इसमें यह भी जानेंगे कि इस टैलेंट के वजह से वो बिस्व पटल पे अपना नाम और रोशन की सबसे इंट्रेस्टिंग बात क्या है पार्ट वन में कि Evelyn जो थी वो दिफ थी उनके कांचे सुनाई नहीं देता था वो ऐसी Musician थी जिन्होंने Music को Feel किया और Feel करने के बाद वो बहतरीन Music Create करती थी अब को ये भी पता चलेगा उनका teacher था जिसका नाम Ron Forbes था Ron Forbes इनके talent को पहचान लिया था और वो कहता था कि आपके पास इतना potential है कि आप impossible चीज़ को भी अचीव कर सकती है और मदद मैं करूँगा वो इतना motivate कर देता है कि अगर कांचे नहीं सुनाई देता है तो कोई दिक्कत नहीं है आप चीज़ों को महसूस करिए अपने body parts से महसूस करिए और finally आप बहुत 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 बहुतरीन कर पाएंगी और यही चीज़ था जिसके कारण music industry में आज भी उनका नाम बहुत सम्मान के साथ लिया जाता है चुकि इनके इसी talent के वज़े से और बहतरीन music बजाने के वएसे उनको विस्पोपटल पर बहुत सारे award भी मिले और यह जो disabled community में रहने वाले जो बच्चे हैं उनके लिए एक great inspiration बनी part 2 में हम बिस्मिल्ला खां के बारे में देखेंगे जिनके वज़े से सहनाई जैसे instrument के बारे में सब को जानने को मिला जब भी कभी सहनाई की बात आती है तो बिस्मिल्ला खां का नाम सबसे उपर आता है और बिस्मिल्ला खां एक ऐसे musician थे कि वो अपने इस instrument के धम पे बहुत popularized हुए और इस सहनाई को world stage तक लेके गए उन्होंने एक myth को तोड़ा और वो myth ये था कि जो सहनाई है वो independent tune कभी भी create नहीं कर सकता लेकिन बिस्मिल्ला खान ने बताया कि नहीं ऐसा हो सकता है जो myth था जो लोगों की thinking थी जो लोग कभी मान ही नहीं सकते थे कैसा भी हो सकता है बिस्मिल्ला खान ने वो करके दिखाया और बिस्मिल्ला खान एक ऐसे musician थे जो की musician के family से ही belong करते थे हम लोग देखेंगे कि इनकी सुरुआत एक अलग तरीके से हुई ये गंगा घाट के पिनारे practice करते हुए बड़े हुए वो मजजिदों में भी जाया करते थे मंदिरों में भी जाया करते थे और जब उनको बहुत ज़्यादा success मिल गया उनके life में तो उनको finally बहुत सारे पुरसकारों से नवाजा गया जो इंडिया का सर्वोच civilian award होता है दभारत रतना उनको इस अवाज से भी नवाजा गया और ऐसा है नहीं था कि बस भारत रतन ही वो रुके नहीं और finally उनको पद्म भूशन, पद्मिस्री और पद्म बिभूशन जो पुरसकार था उससे भी नवाजा गया सबसे interesting बात ये है कि सहनाई बजाने के लिए 1947 जब भारत हमारा आजाद हुआ उस समय ये पहले व्यक्ति थे जिनको सहनाई के साथ रेड़ फोर्ट पे बुलाया गया था और वहाँ पे ये पहली बार आजाद भारत में सहनाई बजाया थे सबसे important बात ये है कि जब भी कभी ये विदेशों में जाये करते थे वहाँ पे इंडिया को represent किया करते थे और एक और सबसे बहतरिन और बहुत important बात ये है कि तेहरान जैसे ही देश में भी इनके नाम का auditorium है चुकि बहुत सारी opportunities मिली इनको लेकिन बिस्मिल्ला खान कभी भी अपना जो hometown वरानसी था उसे कभी नहीं छोड़े और वो अपनी पूरी जिंदगी music में लगा दिये और finally 2006 में इनका तेहावसान हो गया और यहाँ पे आपका ये chapter समाप्त होता है Thank you for watching Please like, share, subscribe My channel Retro Studies